आज हम बनाएँगे मूंग दाल के पकौड़े, बिल्कुल चटपटा सा बनाएँगे। इसे कभी भी बना के खा सकते हैं या बारिश के मौसम में भी बना के खा सकते हैं। मूंग का दाल बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो मूंग दाल के पकौड़े कैसे बनाते हैं तो हम बनाना शुरू करते हैं। मूंग दाल को मैंने चार घंटे के लिए भिगो के रख दिया था और भिगोने के बाद हम इसे तीन चार बार अच्छे से धुल लेंगे। धुलने के बाद इसे छान लेंगे और छानने के बाद हम जार में डालेंगे। लहसुन को मैंने एक गांठ छील लिया है, इसको भी हम डाल देंगे। और एक इंच मैंने अदरक लिया है। अब इसको हम पीस लेंगे। बिल्कुल बारीक नहीं पीसना है, हल्का सा दरदरा रखना है। मैंने एक चम्मच जीरा लिया है, एक चम्मच सौंफ लिया है और एक चम्मच खड़ा धनिया लिया है, आधा चम्मच काली मिर्च है। इसे डाल के हल्का सा भून लेंगे। आप सौंफ ज़रूर डालें, हल्का सा इसमें खुशबू आने लगेगा तो हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा करके जार में डाल के पीस लेंगे। बिल्कुल बारीक नहीं पीसना है, हल्का सा दरदरा इसे रखना है, तभी खाने में अच्छा लगेगा पकौड़े में। तो हम एक प्लेट में निकाल लेंगे, ठंडा कर लेंगे, जार में डाल के इसे पीस लेंगे। दाल को बिल्कुल बारीक नहीं पीसेंगे, हल्का सा दरदरा रखेंगे। और जो मैंने जीरा धनिया भुना था इसको भी हल्का सा दरदरा रखेंगे, बिल्कुल बारीक नहीं पीसेंगे, इसी तरीके से पीसना है। तो इसे भी हम डाल लेंगे। पाँच छः हरा मिर्च डाल देंगे काट के, जितना आपको तीखा खाना है उतना ही आप तीखा डालें। और मैंने यहाँ एक आलू को छील के कद्दूकस कर लिया है, इसको भी हम डाल देंगे। आलू आप ज़रूर डालें, इससे और टेस्टी बनता है पकौड़ा, खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो आप आलू ज़रूर डालें इसमें। मैंने यहाँ एक प्याज को काट लिया है, इसको भी हम डाल देंगे। और हींग डालेंगे इसमें, हींग आप ज़रूर डालें। एक चम्मच लाल मिर्चा पाउडर डालेंगे, एक चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे, इससे बहुत चटपटा सा बनेगा, फ्लेवर बहुत अच्छा आता है आमचूर पाउडर डालने से। और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे इसमें। और मैंने यहाँ धनिया पत्ती काट लिया है, इसको भी हम डाल देंगे। लास्ट में डालेंगे पालक। पालक को मैंने धुल के अच्छे से काट लिया है, इसे डाल के अच्छे से मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। जब आपको पकौड़ी बनाना हो तभी पालक प्याज डालें और आलू डालें। अगर पहले से बना के मिक्स करके रख देंगे तो पानी छोड़ने लगेगा और गीला हो जाएगा, पकौड़ी का शेप अच्छा नहीं आएगा। और मैंने यहाँ कढ़ाई में तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। अब इसमें एक एक करके डाल देंगे और दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। तलते समय गैस को मीडियम रखेंगे। जब हल्का सा गोल्डन कलर हो जाए तब इसको हम पलट लेंगे और पलट पलट के इसे चला चला के अच्छे से हम तल लेंगे। और बिल्कुल तल गया है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरीके से हम पकौड़े तल लेंगे और तीन चार मिर्चा भी हम तल लेंगे। मिर्चे में हल्का सा कट कर लेंगे, उसके बाद से मिर्चा तल लेंगे हल्का सा, इसको भी हम निकाल लेंगे। ये गरम गरम पकौड़े बनके तैयार है, बहुत क्रिस्पी बना है। आप इस तरह से ज़रूर बनाइए, ट्राई करिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिए, अगर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और एक दूसरे से कमेंट आप ज़रूर करिए।